नमस्कार दोस्तों and welcome back to my channel First Investment. दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कि कल कौन से स्टॉक्स पे ट्रेड लेना है, प्लस निफ्टी बैंक निफ्टी का क्या सिनेरियो रह सकता है। सो, जिस तरीके से मैंने आप लोगों को बताया था कि निफ्टी कल गिर सकती है, यानी कि फ्राइडे को मार्केट गिर सकती है, एग्जैक्ट वैसा ही हुआ। देख सकते हैं कि हम लोग जिस तरीके से टूल्स का यूज़ करते हैं उस तरीके से अगर मार्केट रिएक्ट करती है तो will definitely make some money. ठीक है, हम लोगों ने लाइव मार्केट पे चेक भी करा था, जो हमारे स्टूडेंट्स थे उन लोगों ने, हम लोगों ने स्टडी भी करी थी कि देख सकते हैं कि मार्केट किस तरीके से फॉल कर रही थी एंड एग्जैक्ट हमारे सारे के सारे टारगेट्स को मीट करी है मार्केट पे। उसके बाद उसने एक रिवर्सल दिया, वो भी हमारे डिमांड जोन से दिया है। सो यस, अगर आप लोगों को पता होता, मैं आप लोगों को 13,250 से बोल रहा था कि you have to buy for a target of 13,750 और आपको वही टारगेट बोला गया था 750 और बोला गया था वहां पर अपनी पोजीशंस एग्जिट करना स्टार्ट कर देना, प्रॉफिट बुक करना स्टार्ट कर देना। वहां तक मार्केट गई, उसके बाद वी सी अ फॉल। बिल्कुल फिबोनाची एक्सटेंशंस के थ्रू ऐसा हुआ है। सो ये एक टूल होता है, जैसा फिबोनाची रिट्रेसमेंट होता है वैसी फिबोनाची एक्सटेंशन होता है। सो उस टूल का यूज करके वी फाइंड कि जब लाइफ टाइम हाई ब्रेक होता है तो हमारे पास टारगेट्स नहीं होते। जब लाइफ टाइम हाई ब्रेक करेगा तो there is no resistance on the upper side. तो हम लोग कहाँ से पता लगाए कि रिवर्सल आ सकता है। सो उसके लिए हम लोग क्या करते हैं, उसके लिए हम लोग फिबोनाची एक्सटेंशंस का यूज करते हैं जो हमें पॉसिबल थ्री लेवल्स बताता है जहां से एक रिवर्सल आ सकता है। सो वो लेवल था 13,750 का। So we see a fall. अब चांसेस आर हाई कि अगर ये अगला हफ्ता जो आ रहा है, अगर वो अगला हफ्ता 13,750 के ऊपर क्लोज हो जाता है तो यस मार्केट अपसाइड जा सकती है। बट इस वीक हम लोगों ने देखा कि वो सेवन थर्टीन थाउजेंड सेवन फिफ्टी के ऊपर क्लोज नहीं करा है। अगर ये कल इस अगला हफ्ता जो नेक्स्ट वीक है, अगर वो भी 13,750 के ऊपर क्लोज नहीं करता तो guys we can see a minor correction on market. ठीक है, मैं अभी कल के लिए तो मंडे के लिए तो बाय साइड में हूं, बट मेरे अगर आपको शॉर्ट करना है you can go for a bank. Bank पे आप शॉर्ट कर सकते हो। वहां पर हम लोगों ने आरबीएल बैंक पे भी कुछ ट्रेड्स देखे थे, प्लस कर्नाटका बैंक हो गया, कैनरा बैंक हो गया, बहुत सारे बैंक्स थे जिस पर हम लोगों ने शॉर्ट पोजीशंस देखी थी जो बन रही थी, और वहां पर आप बना सकते हो। बट मंडे को हम एक बार ऑब्जर्वेशन लेना चाहते हैं कि मार्केट रिएक्ट क्या करेगी, बिकॉज हुआ क्या था आप देखिएगा, मार्केट नीचे गिरी, नीचे गिरने के बाद वो रिकवर कर गई है। निफ्टी की बात करो कि बिकॉज निफ्टी स्ट्रांग है। सो अभी हमें देखना है कल अगर मार्केट एक अच्छा सा फॉल कर, कर देती है तो yes there are probably high chances कि वीकली क्लोजिंग भी थर्टी थाउजेंड फाइव सेवन फिफ्टी के नीचे होगी एंड वहां पर एक माइनर करेक्शन आ सकता है।
Okay, so what we have to do, हम लोग मार्केट पे कल बाय साइड की तरफ लेंगे बट कम क्वांटिटीज भी लेंगे। और मैंने आप लोगों को फ्राइडे को भी कहा था मार्केट गिर सकती है, तो you have to take small quantities whatever trades I am providing you. Okay, so ये स्टॉक आता है पीवीआर। पीवीआर पे आप लोगों को बाय करने की सलाह दे रहा हूं मैं, आप देख सकते हैं ये पीवीआर का स्टॉक है, ठीक है। आप देख सकते हैं कि ये जो लेवल बना रखा है ये एक सप्लाई जोन था, ठीक है। इस सप्लाई जोन में यहां पर इसने रेजिस्टेंस फेस करा। इस रेजिस्टेंस को फेस करने के बाद जैसे ही ब्रेकआउट दिया हम लोगों ने देखा एक स्ट्रॉन्ग रैली आई है, ऑलमोस्ट 1300 से ये 1500 तक आ गया था, ठीक है। 200 पॉइंट्स की एक रैली दे दी थी। उसके बाद हम लोगों ने देखा एक करेक्शन आया। करेक्शन आने के बाद हम लोगों ने क्या देखा कि एक 61.8% फिबोनाची रिट्रेसमेंट से ये बाउंस कर गया, ठीक है। 61.8% फिबोनाची से बाउंस करा जबकि मार्केट गिर रही थी, ठीक है। सो यहां पर ये अगर 1434 पे क्लोज हुआ है, अगर ये 1438 के ऊपर जाता है तो यस यहां पर एक बाइंग आ सकती है फॉर अ टारगेट ऑफ 1450, 1452। तो यहां पर हम लोग कल एक बाय की साइड में लेकर चल सकते हैं, ठीक है। जो हमारा नेक्स्ट स्टॉक आता है विच इज इन्फोसिस। इन्फोसिस पे बाय करने की सलाह है। इन्फोसिस मैंने आप लोगों को प्रीवियसली टीसीएस दिया था एंड टीसीएस के साथ मैंने इन्फोसिस भी आप लोगों को बताया था कि आईटी स्टॉक्स ने एक लाइफ टाइम हाई का ब्रेकआउट दिया है। सो वहाँ पर प्रोबेबल चांसेस है कि एक बहुत स्ट्रॉन्ग अपमूव आ सकती है और आप देख सकते हैं ऑलमोस्ट 400 पॉइंट्स तक की रैली देखी थी हम लोगों ने निफ्टी आईटी के इंडेक्स पे। सो आप देख सकते हैं कि ये एक सिमेट्रिकल ट्रायंगल पैटर्न था, उसका ब्रेकआउट दिया, फिर उसने दोबारा एक रेंज के अंदर ट्रेड करा एंड एक गैप अप के साथ ब्रेकआउट दिया, अपने प्रीवियस रेजिस्टेंस के ऊपर जाके क्लोज करने में कामयाब भी हो गया। सो यस, अगर ये ऊपर सस्टेन करता है, अगर ये 1192 के ऊपर सस्टेन करता है तो एक अच्छी खासी बाइंग इसके अंदर भी हम लोग देखने को मिल सकती है, ठीक है। आपको सिर्फ पैटर्न्स आइडेंटिफाई करने, देखिए कोई मेहनत वाला काम नहीं होता है, आपको सिर्फ समझना है कि आपको किस तरीके से करना है। देखिए मैंने एक छोटी सी एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करी एंड एक बॉटम साइड पे ट्रेंड लाइन ड्रॉ करी। मैंने क्या देखा, एक ब्रेकआउट आया, ब्रेकआउट आने के बाद स्टॉक थोड़े टाइम पॉज लिया एंड ब्रेकआउट उसके बाद दे दिया। आप स्टॉक की साइकोलॉजी को समझोगे तभी आप उसके बेसिस पे ट्रेड ले पाओगे, ठीक है। तो यहाँ पर स्टॉक स्टॉक की साइकोलॉजी हमें ये बता रही है कि एक अच्छा ब्रेकआउट दे चुका है, इसके ऊपर सस्टेन करता है, फॉल्स ब्रेकआउट अगर ये नहीं होता है तो बहुत अच्छे लेवल्स इस पे देखने को मिल सकते हैं, ठीक है। Our next stock is Cummins India. Cummins India पे अगर आप देखेंगे एक बहुत बढ़िया ब्रेकआउट दिया है, ब्रेकआउट दे भी सकता है। आप देख सकते हैं एक शार्प अपमूव आई, उसके बाद रिट्रेसमेंट लिया, उसके बाद एक दोबारा अप मूव आई, जो इसका प्रीवियस हाई था उसको जैसे ही ब्रेक करा हम लोगों ने देखा है कि एक अच्छी अप मूव आई है। अच्छी अप मूव आने के बाद दोबारा नीचे आया, जिस लेवल से ये ब्रेकआउट करा था उसी लेवल से ब्रेक करके दोबारा ऊपर गया और अपने प्रीवियस हाई पे ट्रेड कर रहा है। अगर ये 613.5 के ऊपर निकलता है तो यस, इस पे एक बाइंग आ सकती है और ये प्रॉबेबली 10 से 15 रुपए तक की भी मूवमेंट दे सकता है। ठीक है, अगर आप स्टॉक की साइकोलॉजी को समझिए, देखिए हर स्टॉक की एक साइकोलॉजी होती है, वो कुछ बताना चाहता है आपको। अगर वो आप बात समझ गए, वो देखिए आपको ऐसे तो बोलेगा नहीं देखो मैं यहाँ से ऊपर जाऊंगा ये मेरा है, बट अगर आप स्टॉक की साइकोलॉजी को, उसकी बातों को समझ जाएंगे तो आप डेफिनेटली उस स्टॉक पे अच्छे से ट्रेड करके प्रॉफिट अर्न कर पाएंगे। देखिए मैं एक बार और अच्छे से एक्सप्लेन करता हूँ आप लोगों की जनरल नॉलेज के लिए है। स्टॉक ऊपर गया, नीचे आया, पॉज लिया, फिर ब्रेकआउट दिया, ब्रेकआउट देने के बाद दोबारा नीचे आया, अपने प्रीवियस जिस लेवल से ब्रेकआउट दिया था एग्जैक्ट उसी लेवल पे सपोर्ट लिया, एंड कल जब मार्केट फॉल कर रही थी ये फॉल नहीं करा, ये एक शार्प रैली के साथ रिकवर भी कर गया। ठीक है, अब अपने एग्जैक्ट रेजिस्टेंस पे खड़ा है, तो क्या होगा, कल एक शार्प मूवमेंट आ सकती है। मूवमेंट आने के बाद ये दोबारा इसी लेवल पे रिट्रेस ले सकता है और दोबारा ऊपर ब्रेकआउट इस पे दे सकता है, फिर रिट्रेस ले सकता है, फिर ब्रेकआउट दे सकता है। एक रैली इस पे स्टार्ट हो चुकी है। ठीक है, तो साइकोलॉजी हमें क्या बता रही है, we have to go for a buy जब तक एक ट्रेंड रिवर्सल हमें देखने को नहीं मिलता है। ओके, और नेक्स्ट स्टॉक is गति। गति पे भी हम लोग एक बाय इनिशिएट कर सकते हैं। आप देख सकते हैं गति पे क्या हुआ, एक शार्प मूवमेंट आई। देखिए शार्प मूवमेंट आई, शार्प मूवमेंट आने के बाद इसने एक पॉज लिया है एंड पॉज लिया है अराउंड 38% फिबोनाची रिट्रेसमेंट के लेवल से। हमें फिबोनाची एंड फिबोनाची एक्सटेंशन ही पता चल गया तो we can find some possible reversals as well. ठीक है, ये सारी चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट हैं आप लोगों के लिए समझने के लिए, क्योंकि अगर आप मार्केट देखें, अगर आप चार्ट्स को समझ गए, अगर आप सारी चीज़ों को समझ गए, you don't need to find some strategies कि मैं ये इंडिकेटर लगाऊं, मैं वो लगाऊं, उसके ऊपर ब्रेकआउट आएगा, इंडिकेटर के ऊपर क्रॉसओवर आएगा या RSI। You don't need to find anything, आपको कोई भी इंडिकेटर्स नहीं लगाने, pure price action and patterns के through you can find anything. Yes, so देखिए अगर ये इसके ऊपर ब्रेकआउट दे ही चुका है, ये छोटा सा माइनर रेजिस्टेंस है जो हमें मिल रहा है 88.60 के आसपास। ठीक है, अगर ये ब्रेक हो जाता है तो प्रॉबेबली ये नाइन्टी, अ, सॉरी, अ, नाइन, अ, ये जा सकता है 91 से लेके 92 के आसपास तक भी जा सकता है और ये अपने प्रीवियस हाई तक भी जा सकता है। ठीक है, इसका जो प्रीवियस हाई आ रहा है वो ऑलमोस्ट आ रहा है 98 रुपीज़ तक का। यस, सो वहां तक भी जा सकता है। और अगर इसका ब्रेकआउट सस्टेन रहता है तो एक फ्लैग एंड पोल का ब्रेकआउट होगा, एंड फ्लैग एंड पोल का ब्रेकआउट होगा तो इसके टारगेट्स भी हम कैसे फाइंड करते हैं, फिबोनाची एक्सटेंशंस के थ्रू फाइंड करते हैं। ठीक है, सो आर नेक्स्ट और last stock is RBL bank. यही लास्ट स्टॉक है जो मैं आप लोगों को बस सेलिंग के लिए दे रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि एक सेल साइड में होना चाहिए। अगर चार स्टॉक्स बाय के लिए दे रहा हूँ, एक सेल साइड के लिए हम लोग सेफ बेट में रख लेते हैं। आरबीएल बैंक चेक कर लेते हैं। ये वाला पर्टिकुलर स्टॉक भी हम लोगों ने लाइव मार्केट पे एनालिसिस करा था अपने स्टूडेंट्स के साथ, एंड आप देख सकते हैं एक अच्छी अप मूव आई, उसके बाद एक पॉज लिया, यहाँ से नीचे आया, नीचे आने के बाद दोबारा ऊपर गया और अपने प्रीवियस हाई को इसने ब्रेक नहीं करा और हमने एक दोबारा फॉल देखी। जब हम लोगों ने एक दोबारा फॉल देखी तो व्हाट वी फाइंड कि अपने प्रीवियस हाई को ब्रेक नहीं कर रहा है, यहाँ पर मल्टीपल बार सपोर्ट ले रहा है इस लाइन पे। ये जैसी ही लाइन ब्रेक हुई, ये जैसी ही लाइन ब्रेक हुई, we go for a short. हमारा टारगेट था ये लेवल एंड ये लेवल, ये अचीव हो चुका है, कोई बात नहीं। कल अगर थोड़ा सा गैप अप खुलता है या तो हम लोग ट्रेड नहीं करेंगे। अगर इसी लेवल पे खुल के नीचे आता है so yes we can go for a trade, हमें ये पाँच से छः रुपये आराम से दे सकता है, ठीक है। सो चार स्टॉक्स बाय के लिए है, पांच एक आखिरी स्टॉक है सेल के लिए। निफ्टी एक बार मैं अब आपको दोबारा दिखा देता हूं, ठीक है, हम लोगों ने किस तरीके से हम लोगों को बहुत बढ़िया ट्रेड्स मिले थे, आप लोगों को मैं दिखाता हूं। फिफ्टीन मिनट्स का टाइम फ्रेम ओपन कर लेते हैं, यस, ठीक है। सो आपको मैं इधर दिखाता हूं, ये तो हम लोगों ने बहुत सारी लाइंस बना रखी हैं जब हम intraday में काम करते हैं, वरना इतनी सारी लाइंस की नेसेसरी नहीं होती है। देखिएगा ये एक जोन था, ठीक है, एंड ये वाली जो आप लाइन देख रहे हैं, ये जो पूरी लाइन ऐसे जा रही है, इसे हम कहते हैं 1.272 का फिबोनाची एक्सटेंशन का रेशियो, ठीक है। यही लेवल मैंने ड्रॉ कर रखा था जब 13,250 पे था, एंड I have told you कि इस लेवल पे आपको शॉर्ट इनिशिएट कर देना है। एग्जैक्ट गैप अप वहां खुला, नीचे आया, जैसे ही इसके नीचे गया इस रेंज को इसने ब्रेक करा, we go for a short. हमारे ये फर्स्ट टारगेट था, ये हमारा सेकंड टारगेट था, सारे टारगेट्स मीट करे and there is a demand zone there, and वहां से एक दोबारा एक बाइंग आई। आप देख सकते हैं दोबारा बाइंग आने के बाद इसी लेवल से ये रिवर्स भी करा है, दोबारा इसी लेवल से ये स्टॉक रिवर्स करा है। सो अगर ये नीचे आता है तो we can go for a short as well. Bank Nifty अगर हम लोग एक बार चेक करें, बैंक निफ्टी पे भी आप देख सकते हैं, देखिए कितना बढ़िया हम लोगों को प्रॉफिट्स मिल रहे हैं यहाँ पे जी। सिंपल एनालिसिस थी यहाँ पर भी, यहाँ से एक, आप देखिएगा ये जो लाइन ड्रॉ करी है यहाँ पर रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस एंड रेजिस्टेंस। देखिए सिंपल एनालिसिस कर रहा हूं, ब्रेक हुआ, ठीक है, ब्रेक होने के बाद नीचे आया, दोबारा ऊपर गया एंड इसी लेवल से रिवर्स करा, तो ये लेवल इंपॉर्टेंट हुआ, यस। बट जब ये रेजिस्टेंस था और ये ब्रेक करा तो ये लाइन भी इंपॉर्टेंट होनी चाहिए। हाँ, ये लाइन भी इंपॉर्टेंट है। तो ये लाइन हम लोगों ने देखा मल्टीपल बार यहाँ पर पॉज कर रहा है और ये जैसी लाइन ब्रेक हुई we go for a short. हमारा ये फर्स्ट टारगेट था, ये सेकंड टारगेट था एंड ये थर्ड टारगेट था जो हमारा डिमांड जोन था। मैं थोड़ा सा इसको जूम आउट करता हूं, एक ब्रेकडाउन और हुआ था, ये देखिएगा, ये ट्रेंड लाइन का सपोर्ट था, ये ट्रेंड लाइन ड्रॉ करी थी, ट्रेंड लाइन ब्रेक हुई, अपना रेजिस्टेंस ब्रेक हुआ and we go for a short. हमारा पूरा टारगेट्स आ गया। यहां पर बार बार डिमांड आ रही थी तो एग्जैक्ट इसी लेवल को छुआ और इसी लेवल से इसने हायर हाइज बनाना स्टार्ट करा। देखिए सारी चीज़ें अगर आप सीखना चाहते हो तो हम लोग थ्री मंथ्स का एक mentorship program लेकर आए हैं फ्रॉम जनवरी टू मार्च। उस पर आप लोगों को लाइव मार्केट पे एनालिसिस करवाई जाएगी, ट्रेड करने में मदद करी जाएगी, सिखाया जाएगा, पूरा ए टू जेड आप लोगों को सिखाया जाएगा। एंड उसके बाद अगर आप तीन महीने बाद परफेक्ट हो जाते हैं सो हम लोग आप लोगों को अपने फर्स्ट इन्वेस्टमेंट के जो हमारा फर्म है इस पे हम आप लोगों को परसेंटेज बेसिस पे भी रखेंगे as your reward. Yes, so if you are interested, नीचे एक फॉर्म है डिस्क्रिप्शन पे, उस फॉर्म को आप अपने कॉन्टैक्ट डिटेल्स भर सकते हैं, बस वो ही भरिएगा जो फाइनली इंटरेस्टेड है, ठीक है। पीडीएफ भी नीचे है, उस पीडीएफ को भी आप कर सकते हैं, या नंबर दे रखा है अगर आप इंटरेस्टेड हो उस नंबर पर व्हाट्सएप डाल सकते हैं, yes I am interested, we are we can provide you the further details, ठीक है। सो, इसी के साथ एनालिसिस को एंड करते हैं। बाय बाय गाइस। अगर आप लोगों को पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक जरूर करिएगा एंड कमेंट सेक्शन में बताइएगा। Bye bye.